Hello guys, welcome back to my channel maths skills with Naziya. Guys आज हम लोग करने जा रहे हैं divide के word problems. देखिए हम लोगों ने पिछली वीडियोस में multiplication, एडिशन और सब्ट्रैक्शन के word problems किए थे, लेकिन आज हम लोग करने जा रहे हैं divide के word problems. वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, आपके लिए बहुत यूजफुल होने वाला है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें। चलिए let's start the video. First question है यहाँ पर, eight bones are lying on the ground, these are to be equally divided between two dogs, how many bones does each dog get. देखिए यहाँ पर हमें एट बोन्स दे रखे हैं, हड्डियाँ दे रखी हैं और यहाँ पर कहा गया है कि उसे हमें टू डॉग्स में divide करना है। देखिए तो divide के लिए हमें कहा गया है, तो इसलिए हम लोग सबसे पहले इस वर्ड प्रॉब्लम में divide ही करेंगे। तो कैसे divide करेंगे, जो हमें दो नंबर दे रखे हैं गाइज, यहाँ पर सबसे पहले एट दे रखा है तो हमने एट लिखा, उसे divide करने को कहा गया है इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर divide का निशान लगाया। ठीक है, divide का निशान ऐसा होता है। उसके बाद यहाँ पर टू कहा गया है कि टू डॉग्स में उसे divide कीजिए, तो हम लोगों ने यहाँ पर लिख दिया टू। ठीक है, उसके बाद अब लोग अब हम लोग इसको क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं सभी को पता है। अगर यहाँ पर divide में किसी को टेबल नहीं आता है तो हम लोग divide को सॉल्व नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम लोगों को टेबल याद होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर सबसे पहले टू को लिखेंगे हम, यहाँ पर हमें एट को divide करना है गाइस, तो इसलिए हम लोग एट को बीच में लिखेंगे और कितने हिस्सों में divide करना है, टू में, इसलिए हम उसे टू को यहाँ पर बाहर लिखेंगे। उसके बाद टू को divide करना, एट को divide करना है तो टू का टेबल्स हम लोग ऐसा पढ़ेंगे कि उसमें या तो एट आ जाए या फिर एट से छोटा कोई नंबर आए। ठीक है, तो टू का टेबल पढ़िए कि उसमें एट आता है या नहीं। टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फोर ज़ा एट। ठीक है, कितने टाइम्स आता है, फोर टाइम्स। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे फोर और क्या आता है गाइज, एट, तो एट को लिखेंगे हम यहाँ पर। फिर हम लोग माइनस करेंगे, एट में से एट को माइनस कीजिए, क्या आंसर आएगा, कुछ भी नहीं, ज़ीरो। एट में से एट को माइनस करेंगे क्या बचेगा, कुछ भी नहीं, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा गाइज, फोर। यानी वन डॉग्स के पास कितनी हड्डियाँ आएंगी, एट बोन्स थी, उसमें से कितनी बोन्स आएंगी एक डॉग के पास, फोर बोन्स आएंगी। ठीक है गाइज, टू डॉग्स में जब divide करेंगे तो एक डॉग के पास कितनी बोन्स आएंगी, फोर बोन्स आएंगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, ये भी वर्ड प्रॉब्लम है गाइज, लेकिन हम लोगों को इसे आ, कुछ अलग तरीके से सॉल्व करना पड़ेगा। अलग तरीके से इसलिए इसे सॉल्व करना पड़ेगा, देखिए यहाँ पर कहा गया है twenty four children were playing in a playground, they formed groups of four children each, how many groups did they form.
देखिए यहाँ पर इसे हमें ग्रुप्स में divide करना है। अब इसे ग्रुप्स में divide करना है तो ग्रुप्स में divide करने के लिए हमें इस यहाँ पर रिपीटेड सब्ट्रैक्शन करना होता है। देखिए हमने जिस तरह से रिपीटेड एडिशन किया था, ठीक उसी तरह रिपीटेड सब्ट्रैक्शन जो होता है वो multiplication में होता है। जब हम लोग divide करते हैं तो वहाँ पर हमें रिपीटेड सब्ट्रैक्शन करना होता है गाइज, ठीक है। अब रिपीटेड सब्ट्रैक्शन कैसे करेंगे मैं आप लोगों को सिखाती हूँ। देखिए इस क्वेश्चन में अच्छे से ध्यान से देखिए, यहाँ पर यहाँ सबसे पहले लिखा है ट्वेंटी फोर, ठीक है, और यहाँ पर लिखा है फोर, तो हम लोग लगाएंगे माइनस का निशान, क्योंकि divide में होता है minus subtraction, subtraction repeated subtraction होता है, इसलिए हम लोग लगाएंगे माइनस का निशान। अब इसे माइनस कीजिए, ट्वेंटी फोर में से अगर हम फोर को माइनस करते हैं क्या बचेगा गाइज, ट्वेंटी, ये वन ग्रुप हो गया, ठीक है गाइज। उसके बाद यहाँ पर क्या बचा है ट्वेंटी, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर ट्वेंटी को, फिर फोर को माइनस कीजिए तो यहाँ पर बचेगा सिक्सटीन, ये हो गया टू ग्रुप्स, ठीक है गाइज। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर है, यहाँ बचा सिक्सटीन, तो हम लोग सिक्सटीन को लिख देंगे यहाँ पर, फिर करेंगे फोर को माइनस, क्या बचेगा गाइज, सिक्सटीन में से अगर हम फोर को माइनस करते हैं तो ट्वेल्व, ये हो गया हमारा थर्ड ग्रुप, ठीक है। उसके बाद ये वाला ट्वेल्व हम लोग लिखेंगे यहाँ पर, फिर से फोर को माइनस कीजिए, क्या बचेगा गाइज, एट, ये हो गया हमारा फोर्थ ग्रुप, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर, यहाँ बचा है एट, तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर एट, फिर से फोर को माइनस करेंगे, क्या बचेगा फोर, ये हो गया हमारा फिफ्थ ग्रुप, ठीक है। फिर यहाँ पर जो बचा फोर उसके लिखेंगे हम यहाँ पर, फिर से फोर को माइनस कीजिए तो फोर में से फोर को माइनस करेंगे, क्या बचेगा गाइज, ज़ीरो, ठीक है। ये हो गया हमारा सिक्स ग्रुप। अब हम लोगों को ग्रुप की काउंटिंग करना थी इस क्वेश्चन में, ये बताना था कि कितने ग्रुप्स बन सकते हैं, ठीक है। रिपीटेड सब्ट्रैक्शन का मतलब ये होता है ग्रुप फाइंड करना, ठीक है गाइज। तो ग्रुप्स को हम लोग जब फाइंड करेंगे तो कैसे फाइंड करेंगे, हम लोगों ने यहाँ पर लिखते गए ग्रुप्स नंबर one two three four five six, कितने ग्रुप्स बच्चे गाइस बने गाइस, सिक्स ग्रुप्स, यहाँ पर लिख देंगे हम लोग सिक्स ग्रुप्स, ठीक है। ये आंसर है हमारा सिक्स ग्रुप्स। आया सभी को समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर भी हमें ग्रुप्स ही फाइंड करना है गाइस। तो क्वेश्चन को पढ़िए, a herd of fourteen elephants is moving together, after some time they form groups of two elephants each, how many groups do they form. यहाँ पर एलिफेंट दे रखे हैं हमें फोर्टीन और कहा गया है कि टू टू एलिफेंट्स के ग्रुप्स बनाइए। यहाँ पर फोर्टीन एलिफेंट्स हैं और टू टू एलिफेंट्स के हमें ग्रुप्स बनाना है। ग्रुप्स बनाने के लिए क्या करते हैं गाइज, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन। सभी को पता है, मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया आप लोगों को कि divide के अंदर अगर हम लोगों को ग्रुप्स बनाने होते हैं तो ग्रुप्स के लिए हम लोग क्या करते हैं, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन। हम लोग जो बार बार माइनस करते हैं गाइज उसे रिपीटेड सब्ट्रैक्शन कहते हैं, ठीक है। तो देखिए हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में कैसे किया था सभी को पता है, फोर्टीन जो यहाँ पर बड़ा नंबर लिखा है उसे हमने पहले यहाँ लिखा और हमें उसे कितने एलिफेंट को अलग अलग करना है, टू टू एलिफेंट्स को अलग करना है, इसलिए टू माइनस करेंगे इसमें से, ठीक है। फोर्टीन में से जब हम लोग टू को माइनस करेंगे क्या आंसर आएगा गाइज, ट्वेल्व। ये बना हमारा फर्स्ट ग्रुप। मैंने पिछले क्वेश्चन में भी आप लोगों को इसी तरह ग्रुप्स बनवाए थे। तो देखिए उसके बाद यहाँ पर जो ट्वेल्व बचा है उसे हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है। फिर ट्वेल्व में से टू को माइनस कीजिए, क्या आंसर बचेगा गाइज, टेन। ये हमारा सेकंड ग्रुप हुआ। उसके बाद यहाँ पर है ये जो टेन है उसे यहाँ लिखेंगे हम लोग। फिर टेन में से टू को माइनस कीजिए तो यहाँ पर क्या बचेगा, एट। ये हमारा थर्ड ग्रुप, ठीक है। फिर यहाँ पर एट जो लिखा है उसे हम यहाँ पर लिखेंगे, फिर टू को माइनस कीजिए, क्या बचेगा गाइस, एट में से टू को माइनस करेंगे सिक्स। ये हमारा फोर्थ ग्रुप, ठीक है। ये वाला सिक्स यहाँ पर लिखिए अब, उस फिर टू को माइनस कीजिए, क्या बचेगा, फोर। ये हमारा फिफ्थ ग्रुप, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग फिर से करेंगे, ये फोर यहाँ पर लिखेंगे, माइनस टू करेंगे गाइज, फोर में से टू को माइनस करा, क्या आंसर आया, टू। ये हमारा सिक्स ग्रुप, ठीक है। उसके बाद ये वाला टू फिर यहाँ पर लिखेंगे, फिर से टू को माइनस करेंगे, क्या आंसर आएगा, ज़ीरो। ये हुआ हमारा सेवन ग्रुप। गाइस सब्ट्रैक्शन जो होता है, रिपीटेड सब्ट्रैक्शन हम लोगों को तब तक करना होता है जब तक हमारा ज़ीरो आंसर नहीं आ जाता। यानी हम लोग का जब ज़ीरो आंसर आ जाएगा तो वहाँ पर हमारे ग्रुप्स ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। अब हम लोगों को यहाँ पर ग्रुप्स फाइंड करना थे, काउंटिंग कीजिए कि हमारे कितने ग्रुप्स बने हैं, one two three four five six and seven. यहाँ पर कितने ग्रुप्स बने हैं हमारे, सेवन। अब आंसर में हमें यही बताना था कि ग्रुप्स कितने बने, तो हम यहाँ पर लिखेंगे सेवन ग्रुप्स आंसर, ठीक है गाइज। I hope कि आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइज।